Hello everyone, welcome back again to BSP science. नमस्कार आप सभी लोगों को, स्वागत है आप सब लोगों का आज के सेशन में। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहां पर ऐसे होंगे जो एकेटी यूनिवर्सिटी में यानी कि अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी लखनऊ में एडमिशन लेने के लिए जा रहे होंगे, और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे कि जो एकेटी यूनिवर्सिटी एफिलेटेड कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाह रहे होंगे। तो दोनों की दोनों चीजों के बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में कि आप लोगों को एडमिशन लेने से पहले किन किन चीजों को चेक कर लेना है, और एक ऑफिशियल नोटिस आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं। पंद्रह जून का ही ये नोटिस है, तो क्या है नोटिस, बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो हे एवरीवन, मेरा नाम है पुनीत राजपूत और आपको प्यार से मुझे पुनीत सर, पुनीत भैया बुलाते हैं, और स्वागत है आप सब लोगों का आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म BSP PHARMACY में। BSP PHARMACY एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को B pharma, D pharma, pharma competitive exam, GPAT, NIPER, drug inspector हर प्रकार की प्रिपरेशन कराता है अपनी मोबाइल एप्लीकेशन पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिएगा प्यारे बच्चों, क्या है कि अभी क्या है, जैसे न्यू स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं तो हर एक कॉलेज का न्यू अप्रूवल प्रोसेस भी स्टार्ट होती है। 2024-25 के सेशन के लिए एकेटी यूनिवर्सिटी में अगर जो आप मेन कैंपस में आपको सीट मिल जा रही है तो बहुत अच्छी बात है। अदरवाइज अगर जो आप किसी एफिलेटेड कॉलेज से अपनी डिग्री करना चाह रहे हैं तो आपको क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन अपने यूनिवर्सिटी से, सॉरी जो अपने कॉलेज वालों से पूछना है कि क्या आपको एकेटी यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन मिल गया है। अगर जो बोलेंगे मिल गया है तो क्वेश्चन क्या उठाना है कि जब एफिलिएशन प्राप्त करने की आखिरी डेट 25 तारीख है तो आप लोगों का एफिलिएशन अप्रूवल कैसे हो गया? क्योंकि यहां पर अभी क्या है बेटा जी, 2024-25 के सेशन के लिए अभी क्या है बेटा जी, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि क्या है, बहुत पहले से स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी 15 डेट थी लास्ट, पर अब 25 डेट कर दी गई है, 25 जून लास्ट डेट कर दी गई है। तो आप लोग ये बात जरूर से जरूर पूछें, और मैं एक दावे के साथ बोल सकता हूं कि वो लोग आप लोगों को क्या है 2023-24 के सेशन का अप्रूवल दिखाएंगे, और ये अप्रूवल आपके किसी काम का नहीं है, ये अप्रूवल आपके किसी भी काम का नहीं है। क्यों? क्योंकि बेटा जी क्या होता है कि जब आप अपनी डिग्री लेते हैं तो कॉलेज क्या है, यूनिवर्सिटी के पास में कैसे भेजेगा, जब आपका 2024-25 में एडमिशन और उस साल उस कॉलेज को यूनिवर्सिटी से अप्रूवल ही नहीं था, यानी कि आपका डाटा यूनिवर्सिटी के पास गया ही नहीं है। और जब आपका डाटा यूनिवर्सिटी के पास नहीं है तो यूनिवर्सिटी डिग्री कैसे बना करके भेजेगी? पर्सन नंबर एक। पर्सन नंबर दो क्या है कि हर एक फार्मा का बच्चा क्या करता है, पीसीआई से अप्रूवल कराता है, यानी कि रजिस्टर फार्मासिस्ट होने के लिए अपनी स्टेट फार्मेसी काउंसिल के पास जाता है और वहां पर क्या अपना रजिस्ट्रेशन कराता है। अब सबसे बड़ी दिक्कत क्या फंसेगी कि पीसीआई का एक खासियत है कि क्या वो क्या करते हैं बेटा जी, सर्कुलेट होते हैं। सर्कुलेट कैसे कि वो क्या करते हैं, आपके जिस कॉलेज से आपने अपनी डिग्री ली है, जिस कॉलेज से आपने 4 साल फार्मेसी को दिए हैं, उस कॉलेज के पास में आपका अप्रूवल लेटर भेजेंगे।
और एक अप्रूवल लेटर आपका क्या है जी, आपकी यूनिवर्सिटी के पास में जाएगा। अब क्या है, जब तक आप अप्रूव्ड नहीं होगे तब तक आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा। अब जब आपका कॉलेज ही एफिलेटेड नहीं है तो काहे को कहाँ का रजिस्ट्रेशन, कहाँ की आपकी डिग्री और कहाँ से आपने पढ़ा है। तो इसी वजह से मैं बोल रहा हूं कि आप लोग ये जरूर से जरूर पूछें। और अगर जो आप ये वीडियो कोई क्या है अपने भाई बहन बेटा बेटी के लिए देख रहा है तो ये प्रोसेस जरूर करें। आप दो चीजों के बारे में फार्मेसी अगर जो कराना चाह रहे हैं, दो चीजों के बारे में जरूर पूछें किसी भी कॉलेज से, पीसीआई अप्रूव्ड है या नहीं है, और यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का अप्रूवल मिला हुआ है नहीं मिला हुआ है, यानी कि किस यूनिवर्सिटी से आप एफिलेटेड हैं, ये दो क्वेश्चन जरूर पूछें। ठीक है जी। तो इसी प्रकार की videos, informative videos, admission process से रिलेटेड मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता रहूंगा। टिल then मिलता है आप लोगों से ऐसे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए बाय, शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद।